नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है ITI electrician theory in Hindi. दोस्तों, सभी लोगों ने कमेंट करके बताए थे कि जो अभी Bihar state power holding company limited ने जो वैकेंसी निकाली है आईटीआई पोस्ट पे, जो चार पोस्ट है, assistant operator, junior lineman, switch board operator और टेक्नीशियन ग्रेड फोर, तो इन्होंने इनके लिए वैकेंसी निकाली है। इससे पहले यानी दो साल पहले 2016 में सेम यही कंपनी ने असिस्टेंट ऑपरेटर के लिए ढाई सौ सीट, two hundred fifty seat निकाली थी इन्होंने, ढाई सौ सीट ओनली असिस्टेंट ऑपरेटर की। तो पिछले बार जो कटअप गया था तो बहुत सारे लोग कमेंट करके पूछ रहे थे कि कितने कटअप गया था। तो दोस्तों मैं आपके सामने आज फिर से एक बार हाजिर हूँ वही कटअप के बारे में बताने के लिए, ठीक है दोस्तों। तो प्लीज़ चैनल के साथ बने हुए रहे, मैं आपको इसके बारे में डिटेल्स में बताऊँगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। इसका जो नोटिफिकेशन जो निकला था 2016 में निकला था, मात्र ढाई सौ सीट था असिस्टेंट ऑपरेटर ओनली, उसमें सिर्फ आईटीआई वाले बंदे अप्लाई किए थे, ठीक है। इसका जो दिसंबर तक पूरा प्रोसीजर कर लिया गया था, ठीक है। मैं इसका कटअप बताना चाहूँगा, यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा। देखिए जो जनरल का गया था, देखिए यहाँ पे लिखाई दे रहा दिखाई दे रहा होगा, a list of candidate for joining for the post of assistant operator, ठीक है। यहाँ पे जनरल वाले को लग कर देखिए, देखिए यू आर का गया था, अनरिजर्व का गया था 88 मार्क्स, हाईएस्ट जो मार्क लाए थे 88 मार्क्स लाए थे आउट ऑफ 100 मार्क्स, ठीक है। 100 नंबर का एग्जाम हुआ था जिसमें निगेटिव मार्किंग नहीं था, ठीक है। 100 मार्क्स था, निगेटिव मार्क नहीं था। 100 में से मैक्सिमम मार्क गया था जनरल वालों को लिए 88 मार्क्स, ठीक है। मिनिमम जो गया था, जैसे कि मिनिमम के बारे में भी बताऊंगा, लेकिन पहले जनरल वालों का लिए देख लीजिए। जनरल का गया था 88 मार्क्स, ठीक है। लगभग 250 सीट थे, उसमें से जो वुमेंस है 33% उनका आरक्षण रहता है, ठीक है। जनरल वाले के लिए 88% गया था। देखिए चलते रहिए, मैं ओबीसी के भी बारे में बताऊंगा, एससी के लिए बताऊंगा, एसटी वालों के लिए भी बताऊंगा, ठीक है। यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा, पिछले बार सीट कम था लेकिन कट ऑफ बहुत हाई गया था। देखिए ये सब जनरल वाले के लिए है, 85, 84, 83, 82। यहाँ पे सभी के बारे में चर्चा किया गया है कि बिहार के निवासी है या नहीं, फ्रीडम फाइटर है या नहीं, विकलांग है या नहीं, डेट ऑफ बर्थ के बारे में चर्चा किया गया है, मेल जेंडर है कौन सा है, मेल या फीमेल है, नंबर के बारे में भी चर्चा किया है। देखिए 82 गया है जनरल का, 81, 79, देखिए ये मेल का है, ठीक है, जनरल में। अब देखिए फीमेल का देखिए जनरल कैटेगरी में फीमेल का कितना गया है, 70 हाईएस्ट, 68, 60, 56, 55, ठीक है। ये फीमेल कैंडिडेट के लिए जनरल कैटेगरी, ठीक है, 53, ये तो आपका हो गया है फीमेल कैटेगरी के लिए, ठीक है, जनरल पोस्ट के लिए। अब आ जाते हैं एससी में। एससी में कितना गया था? एससी वालों को मेल में गया था आपका सेवेंटी फाइव मार्क्स हाईएस्ट गया था आउट ऑफ सेवन हंड्रेड मार्क्स, ठीक है। मेल के लिए गया था एससी में सेवेंटी फाइव मार्क्स, ठीक है। देखिए मिनिमम जा रहा है सिक्सटी एट है, सिक्सटी फाइव है, ठीक है, सिक्सटी थ्री है। और फीमेल का आ जाते हैं एससी में, ठीक है, फोर्टी नाइन गया था एससी वालों फीमेल में जो कैंडिडेट थे, फीमेल का थर्टी सेवन गया था मिनिमम एससी में, ठीक है। अब आ जाते हैं एसटी में। एसटी में कितने गया था, ठीक है, एसटी में मेल का गया था sixty nine out of hundred marks, ठीक है, दो सीट थे मेल के लिए, ठीक है। अब आ जाते ईबीसी में, यानी ईबीसी में गया था मेल का मैक्सिमम गया था सेवेंटी सेवन मार्क्स, ठीक है, सेवेंटी सेवन मार्क्स गया था मेल के लिए, ठीक है, ओबीसी कैटेगरी यानी ईबीसी एक्सटर्नली बैकवर्ड क्लास, ठीक है, सेवेंटी सेवन मार्क्स गया था हाईएस्ट ईबीसी वालों के लिए। देखिए यहाँ चलते जाते हैं, सेवेंटी वन गया है आपका, ठीक है, मिनिमम जो आपको गया है ईबीसी वालों के लिए सेवेंटी वन मार्क्स गया है, ठीक है। और फीमेल में आ जाते हैं ईबीसी में तो मिनिमम मार्क्स गया है fifty marks out of hundred, ठीक है, फोर्टी नाइन है, फोर्टी थ्री है। अब बीसी वालों के लिए देख लेते हैं, बीसी वालों के लिए मेल में गया था मैक्सिमम सेवेंटी सेवन मार्क्स, ठीक है, और मिनिमम पे आ जाते हैं, मिनिमम गया था सिक्सटी फोर मार्क्स, और फीमेल में बीसी में मैक्सिमम मार्क्स फोर्टी नाइन परसेंट गया था, ठीक है, फोर्टी नाइन मार्क्स गया था आउट ऑफ हंड्रेड मार्क्स, ठीक है। दोस्तों यही था इसका मेरिट। पिछले बार तो मेरिट हाई गया था, ठीक है दोस्तों, लेकिन इस बार देखिए कितना मेरिट जाता है। अनुमान मान के चलिए कि इस बार तो वैकेंसी ज़्यादा है, ठीक है, मान के चलिए कि आप स्कोर अच्छे से करके आइए क्योंकि कोई भरोसा नहीं रहता है, ठीक है। पिछले बार ऑफलाइन एग्जाम था लेकिन इस बार ऑनलाइन एग्जाम है, कटअप कम जाने की उम्मीद है, ठीक है दोस्तों। आप अनुमान लगा सकते हैं कि पिछले बार जो कटअप गया था बहुत ही ज़्यादा गया था आउट ऑफ हंड्रेड मार्क्स में, ठीक है। मैं आप इसका वीडियो जो प्रीवियस पेपर का हुआ था, मैं आप वीडियो अपलोड है यूट्यूब पर, आप वो देख सकते हैं वहाँ पे जाके कैसा पेपर था, कैसा लेवल था, ठीक है दोस्तों। तो आपको पता लग गया होगा कि कटअप कितना जाता है बिहार बोर्ड का, ठीक है। और पिछले बार जो निकला था सीट वो ढाई सौ ही सीट था, ओनली असिस्टेंट ऑपरेटर, ठीक है। और उसमें से भी ढाई सौ में से मान लीजिए कि थर्टी परसेंट सीट वुमेंस वालों के लिए आरक्षण था, ठीक है। तो आपको एक प्रकार से अंदाज़ा लग गया होगा कि कितना कटअप जाता है, कैसे तैयारी करना है, इस प्रकार आप लगा सकते हैं अनुमान कैसे हमको तैयारी करना है दोस्तों, ठीक है। चलिए चलते हैं दोस्तों, वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा दोस्तों। चलिए, जय हिंद, जय भारत।